नमस्कार दोस्तों आईए आज हम देखेंगे कंबाइन हार्वेस्टर पर आईशेर 557 की परफॉमेंस यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको आईशेर 557 के बारे में थोड़ी जानकारी देता हूँ यह 3300cc इंजन का एक शक्ति शाली ट्रक्टर दिया जिसमें कई आधुनी खूबिया जैसे सिंगोवेश गियर वॉक्स, पॉडर ग्राइट टेक्नलोरजी और बल्टी स्पीड पीट्रोगी आईए देखते हैं यह सारी खूबिया कंबाइन हार्वेस्टर को अच्छी तरह चलाने में कैसे मदब करती हैं फसल कैसी भी हो इस ट्रक्टर में है फसल के हिसाब से गियर और स्पीड चुनने की सुधा जो ट्रक्टर पर लोड आने ना दे ट्रक्टर चले स्मूथ और करें ज़्यादा कटाई कम समय में इस ट्रक्टर में है मल्टी स्पीड पीटियो एक ऐसा फीचर जिससे जरुवत के हिसाब से थ्रेशिंग ड्रम को चकर बिलते हैं और प्रॉपर थ्रेशिंग से दाना भी साफ निकलता है इसमें है रिवर्स पीटियो जिसके उपयोग से थ्रेशिंग ड्रम में फसा हुआ पैरा बड़े आराम से बहार आ जाता है और थ्रेशिंग ड्रम को साफ कर देता है दोस्तों इस ट्रक्टर में है सिंक्रो शिफ्ट गियर बॉक्स मतलब जिससे गियर बदले बड़े आराम से और ड्रैवर भी काम करे घंटो लगातार बिना किसी थकान की इस ट्रेक्टर में है कोडर ड्राइब ट्रेक्टलोची जो ट्रेक्टर पे आने वाले अचानक लोड या ज्यादा लोड को डिस्ट्रिबूट करता है जिससे यह ट्रेक्टर बड़े बड़े क्रशी यंत्र जैसे हार्वेस्टर पर आराम से काम करता है और ट्रेक्टर को दबने नहीं देता आप देख रहे हैं इस ट्रेक्टर में टर्निंग रेडियस बहुत ही कम है जिससे ट्रेक्टर और कमबाइन हार्वेस्टर जैसा बड़ा यूनिट भी खेत में बड़े आराम से घूम जाता है इस ट्रेक्टर में एक और खुभी है कमबी टॉर्क मतलब इंजन और कियर बॉक्स मिलकर स्पीट के इसाफ से टॉर्क देते हैं जिससे कम बीजल खपत में भी ज़्यादा काम करता है और रख रखावा खर्चा भी कम करता है कमबाइन हार्वेस्टर से अलग अलग फसलों की कटाई का किराय की काम से किसान भाई लगब दो वश्यों में ट्रेक्टर और कमबाइन हार्वेस्टर की मूल की मत निकाल लेते हैं और साथ में अन्य ट्रेक्टरों की तुलना में कम बीजल खपत के बाध्यम से अच्छी बचत कर देते हैं यही सारी खूबिया बनाती है आईशेर 557 को कमबाइन हार्वेस्टर के साथ अन्य ट्रेक्टरों से अलग और बहतर इसलिए आईशेर 557 कहलाता है मांटेट कमबाइन हार्वेस्टर का बाश्चा